So dear students Huffman coding का हमारा टॉपिक चल रहा था, उसी को हम आगे बढ़ाते हैं। इसमें अब टॉपिक है हमारा adaptive Huffman coding scheme तो बच्चों, अभी तक जो हमने Huffman Coding पढ़ी है, वो नॉर्मल Huffman Huffman Coding थी, जिसमें जो Huffman Coding को यूज़ करके हम हमारी अल्फ़ाबेट के जो लेटर्स होते थे, उनको हम एक फिक्स कोड वर्ड्स जो कि बिट्स का कलेक्शन होता था, वो असाइन कर देते थे। और वो फिक्स कोड वर्ड्स हर लेटर के लिए, वो लेटर चाहे कहीं पर भी कितनी बार भी आए, वही कोड वर्ड यूज़ होता था। तो जो अभी तक हमने पढ़ी है बच्चों, वो हमने पढ़ी थी फिक्स लेंथ Huffman Coding कि हफ जितने भी हमारे अल्फ़ाबेट के लेटर्स हैं, उनके जो लेट उनके लेटर्स को हम फिक्स लेंथ की एक Huffman Coding एक बार वन टाइम प्रोसेस है। शुरू में हमने कोड वर्ड्स को डिज़ाइन कर लिया, सारे कोड वर्ड्स को हमने लेटर्स को असाइन कर दिया और उन लेटर्स के कोड वर्ड्स को अब हम मैसेज में यूज़ करते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे ए बी सी तीन लेटर हैं ए के लिए हमने ज़ीरो लिया बी के लिए वन ज़ीरो लिया सी के लिए ट्रिपल टाइम वन वन लिया। तो अब हम जैसे ए बी सी को यूज़ करके कोई मैसेज बनाते हैं, मान लीजिए A A B B C C तो अब ए ए जितनी बार भी हमारे मैसेज में आएगा, उसके लिए हम वही कोड वर्ड यूज़ करेंगे जो हमने डिज़ाइन किया है। तो ये फिक्स लेंथ था। तो बच्चों, इसमें बेनिफिट भी है ड्रॉबैक भी है इसके तो इसी को थोड़ा सा ओवरकम करने के लिए जो अगला वर्जन है वेरिएशन है एल्गोरिथम का, ये हमारा है adaptive Huffman coding algorithm adaptive इसके नाम से ही इसकी डेफिनेशन बन रही है बच्चों। एडेप्टिव मीन्स कि ये जो कोड वर्ड्स हैं फिक्स नहीं होंगे हर लेटर के लिए। जैसे मान लीजिए ए बहुत सारे लेटर्स हैं ए बी सी डी और इन लेटर्स को यूज़ करके हम हमारे मैसेज को बना रहे हैं। मान लीजिए ए कई बार आ चुका है तो ज़रूरी नहीं कि हर बार ए के लिए एक ही कोड वर्ड वही कोड वर्ड यूज़ किया जाए। तो मैसेज जैसे जैसे हमारा आगे बढ़ता है बच्चों, उसके हिसाब से हमारे जो कोड वर्ड्स हैं वो कैलकुलेट होते जाते हैं और हमारे मैसेज को अलोकेट होते जाते हैं। तो इसी के रिगार्ड में जो adaptive Huffman Coding के जो है तीन पार्ट है, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट एल्गोरिथम है, ठीक है। और थोड़ा कंसेप्चुअल आप इसको थोड़ा ध्यान से देखोगे एक दो बार तो आप इजीली इसको समझ पाओगे। इसमें तीन प्रोसीजर है बच्चों। Adaptive Huffman Coding तीन फ़ेज़ में कंप्लीट होती है, ठीक है। पहला हमारे पास है बच्चों encoding, encoding procedure, encoding इसमें तीन प्रोसीजर होते हैं, ठीक है। एक होता है एनकोडिंग प्रोसीजर बच्चों, सेकंड होता है डिकोडिंग प्रोसीजर, डिकोडिंग प्रोसीजर, ठीक है बच्चों। तो दोनों तो आप इनके नाम से इनकी डेफिनेशन आप सोच सकते हो। एनकोडिंग प्रोसीजर क्या करेगी, जो भी हमें मैसेज दिया गया है उसमें लेटर्स दिए गए होंगे, उन लेटर्स को हम एनकोड करेंगे, मतलब कि उनको बिट्स असाइन करेंगे और उसको एनकोड कर देंगे। <clears throat> Decoding procedure क्या करेगी बच्चों, जो बिट्स हमें मिलेंगी, कॉम्बिनेशन ऑफ बिट्स मिलेंगी जो कि एनकोडेड बिट्स हैं, उनको डिकोड करना है, वापस उनको लेटर्स में कन्वर्ट करना है। तो लेटर्स आपको दिए जाएँगे, लेटर्स को बिट्स में कन्वर्ट करने के लिए एनकोडिंग प्रोसीजर यूज होगी। आपको बिट्स दी गई हैं, बिट्स को वापस लेटर्स में कन्वर्ट करना है तो डिकोडिंग प्रोसीजर होगी। और बच्चों यहीं पर एक और इंपॉर्टेंट प्रोसीजर है जो यूज होगी, इसका नाम है अपडेटिंग प्रोसीजर, अपडेट प्रोसीजर।
अपडेट प्रोसीजर ठीक है बच्चों? तो ये हमारे तीन प्रोसीजर इस एल्गोरिथम में हमारे यूज़ होने वाले हैं। तो ये ये प्रोसीजर हमारे एग्ज़ाम में डायरेक्टली पूछे जाते हैं, इनके ऊपर क्वेश्चन बनता है explain decoding procedure adaptive Huffman coding decoding procedure या फिर adaptive Huffman coding encoding decoding procedure या फिर adaptive Huffman coding update procedure को एक्सप्लेन करने के लिए एग्ज़ाम में पूछा जाता है। साथ के साथ इनके ऊपर न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी बच्चों पूछा जाता है। ज़्यादा चांस जो न्यूमेरिकल के बनते हैं वो बच्चों अपडेट प्रोसीजर के ऊपर बनते हैं। अब मैं आपको बताऊँ अपडेट प्रोसीजर का काम क्या देखो एनकोडिंग और डिकोडिंग तो आप समझ गए आसानी से। जो हमें लेटर्स दिए गए हैं, उन लेटर्स को हमें बिट्स में कन्वर्ट करना है तो एनकोडिंग प्रोसीजर यूज़ कर रहे हैं। वो बिट्स हमें दी गई हैं, वापस उनको लेटर्स में कन्वर्ट करना डिकोडिंग प्रोसीजर यूज़ करना है। बच्चों, इसी इन दोनों प्रोसीजर में एक कंसेप्ट का यूज़ होगा, उसी को हम बोलते हैं अपडेट प्रोसीजर तो अपडेट प्रोसीजर ऐसी प्रोसीजर है जो एनकोडिंग में भी यूज़ होगी और डिकोडिंग में भी यूज़ होगी। मतलब कि अपडेट प्रोसीजर जो है वो हेल्प करेगी एनकोड करने में भी, साथ के साथ डिकोड करने में भी। तो अपडेट प्रोसीजर ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अपडेट प्रोसीजर बच्चों होता क्या है, इसमें हम हफमैन ट्री बनाते हैं। इसमें हम क्या बनाते हैं बच्चों? Huffman tree. Huffman tree हर लेटर के बाद जो है हफमैन ट्री हमारा अपडेट हो जाता है। जब हमारे लेटर जैसे मान लीजिए हम एनकोड कर रहे हैं तो एनकोड करेंगे तो हमें कोई मैसेज की सीक्वेंस दी जाएगी। मान लीजिए हमें दिया गया A A B C A D मान लीजिए ये हमें मैसेज दिया गया है जिसमें हमारे कुछ लेटर्स यूज़ हो रहे हैं ए बी सी डी ये चार लेटर यूज़ हो रहे हैं, ठीक है बच्चों। तो जब हम एनकोड करेंगे, जैसे मान लीजिए हमने ए को अनकोड कर दिया, तो ए को अनकोड करने के बाद हफमैन ट्री हमारा अपडेट होता है, हफमैन ट्री हमारा बनेगा ठीक है। और वो हफमैन ट्री जब बनेगा तो हफमैन ट्री बच्चों अपडेट प्रोसीजर से बनेगा। फिर अगला मैस अगला लेटर आएगा ए, तो ए लेटर जैसे ही हम उसको एनकोड करेंगे तो उसके बाद फिर से हमारा हफमैन हफमैन ट्री अपडेट होगा और अपडेट प्रोसीजर कॉल होगी। तो हर लेटर के बाद अपडेट प्रोसीजर कॉल होती है बच्चों, और हफमैन ट्री हमारा चेंज होता रहता है, अपडेट होता रहता है, ताकि हम अगले स्टेप पर नया डिसीजन ले सकें। सिमिलरली ऐसे डिकोडिंग में भी होता है। डिकोडिंग में मान लीजिए आपको ऐसे जीरो जीरो ऐसे ये मान लीजिए ये मैसेज है, इसको हमने एनकोड करके ये कर दिया, तो आपको ये बिट्स मिलेंगी, इनको वापस लेटर्स में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो डिकोडिंग प्रोसीजर क्या करेगी बच्चों, इनको डिकोड करती है। तो ठीक है, जैसे मान लीजिए अब बिट्स रीड करती जाती है, जैसे मान लीजिए इसने पहली बिट रीड की, दूसरी, तीसरी, ऐसे बिट को रीड करेगी और देखेगी कि शुरू में कितने बिट्स को मिला के कौन सा लेटर बन सकता है। ये हमारी डिकोडिंग प्रोसीजर करेगी। मान लीजिए वन वन जीरो इन तीन बिट्स को यूज करके ए निकल रहा है, तो ए निकल गया। तो जैसे ही एक लेटर डिकोड होगा इमीडिएटली हमारा हफमैन अपडेट प्रोसीजर कॉल होती है बच्चों, और अब हफमैन ट्री अपडेट होता है। फिर अगले लेटर्स को हम अगले लेटर को डिकोड करेंगे, फिर जैसे ही अगला लेटर डिकोड होगा फिर से हफमैन ट्री। तो अपडेट प्रोसीजर जो है वो हर बार कॉल होती है जैसे ही हमारा एक लेटर प्रोसेस होता है। इसमें जो हफमैन ट्री का इंपॉर्टेंट रोल होता है और अपडेट प्रोसीजर को यूज करके ये किया जाता है। तो बच्चों ये अपडेट प्रोसीजर का ये स्ट्रक्चर है, ठीक है। नोट्स में ये अवेलेबल है, आप इसको इजीली देख सकते हो। देखने में थोड़ा टिपिकल सा लग रहा है, लेकिन बच्चों आप इसे एक बार अगर आप देखोगे तो बहुत आसानी से आप इसे याद रख सकते हो। एक बार अगर हम इसे देखेंगे बच्चों तो बहुत आसानी से हम इसको याद रख सकते हैं। तो बच्चों इस अपडेट प्रोसीजर में कुछ टर्म्स यूज हो रहे हैं, पहले उन टर्म्स को मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूं, उसके बाद इस प्रोसीजर को एक बार मैं एक्सप्लेन कर दूंगा आपको, और फिर उसके बाद एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन इसके ऊपर हम सॉल्व करके देख लेंगे ताकि आपको ईजी हो जाए इसको कंसेप्ट को समझने में। तो देखो यहाँ पर हमारे प्रोसीजर में कुछ टर्म्स यूज हो रहे हैं जो ऐसे टर्म हैं जो कि कंसेप्चुअल है, इनको हमें समझना जरूरी है। जैसे आप देख रहे हो यहाँ पर ये एन वाई टी एक टर्म यूज हो रहा है, ठीक है, एन वाई टी। तो एन वाई टी को समझ लेते हैं। एन वाई टी एक टर्म यूज हो रहा है बच्चों, ये स्टैंड करता है किसके लिए, not yet transmitted, not yet transmitted. N Y T short form of not yet transmitted. ये नोड होता है, एक नोड होता है हमारे हफमैन ट्री में, एक नोड होगा, उसको हम एन वाई टी बोलते हैं। तो ऐसा नोड जो कि अभी ट्रांसमिट नहीं हुआ है, जिसको हमने अभी प्रोसेस नहीं किया है, तो हम उसको एन वाई टी से डिनोट करते हैं बच्चों। उसके बाद देखो ये आता है वेट, एक टर्म हमारे इसमें यूज हो रहा है नोड। देखो इंटरनल नोड एक्सटर्नल नोड तो आपको पता होगा। इंटरनल नोड बच्चों वो होता है जिसकी आगे ब्रांचेस होती हैं, फर्दर ब्रांचेस होती हैं। एक्सटर्नल नोड वो होता है जो लीफ नोड होता है, लास्ट में जो लीफ नोड होता है वो एक्सटर्नल बोलते हैं। External node and internal node, ये तो आपको पता है। उसके बाद आता है बच्चों वेट, एक डेफिनेशन आ रही है हमारे यहाँ पर वेट। तो वेट क्या होता है बच्चों? तो वेट होता है बच्चों, हर नोड का अपना वेट होता है, हर नोड का अपना वेट होता है, एक नंबर होता है जो वेट नोड को असाइन होता है, तो वो उसको हम वेट बोलते हैं बच्चों। वेट क्या बताता है? वेट ये बताता है कि ये नोड इस प्रोसीजर को यूज करके कितनी बार ट्रेस हो चुका है। जैसे मान लीजिए कोई नोड है, ये मान लीजिए इंटरनल नोड है। देखो इंटरनल नोड को हम ऐसे सर्किल से डिनोट करते हैं बच्चों, और एक्सटर्नल नोड को हम रेक्टेंगल बॉक्स से डिनोट करते हैं। मान लीजिए इंटरनल नोड के अंदर लिखा हुआ है टू, एक एक्सटर्नल नोड है उसके आगे लिखा हुआ है वन। तो बच्चों इसका मतलब ये होगा कि जो ये वाला इंटरनल नोड है दो बार ट्रेस हो चुका है, मतलब इसको एल्गोरिथम में दो बार ट्रेस किया जा चुका है। वन, ये वन लिखा हुआ है, इसका मतलब है कि ये हमारी एल्गोरिथम में एक बार ट्रेस हुआ है। कहीं पर लिखा है जीरो, इसका मतलब अभी एक भी बार ट्रेस नहीं हुआ है। तो वेट बच्चों क्या बताता है? वेट ये बताता है कि how many times our node is been used in the algorithm, कितनी बार वो यूज हो चुका है। ठीक है बच्चों, फिर उसके बाद एक आता है इसमें नोड नंबर है। देखो इसमें नोड नंबर भी एक यूज हो रहा है, नंबर नोड। देखो नंबर नोड, नोड नंबर क्या है, ठीक है, नोड नंबर क्या है? तो नोड नंबर है बच्चों एक यूनिक नंबर, एक यूनिक नंबर है, ये यूनिक नंबर है जो कि नोड का नंबर होता है। हर नोड को हम एक यूनिक नंबर देते हैं, इसको नोड नंबर बोलते हैं। अब बच्चों नोड नंबर कैसे बनते हैं, ये डिपेंड करता है कि हमारी अल्फाबेट का साइज कितना है। मान लीजिए हमारी अल्फाबेट यूज कर रहे हैं हम इंग्लिश की अपर केस लेटर की अल्फाबेट यूज कर रहे हैं, तो उसमें टोटल 26 लेटर्स होंगे बच्चों। हम इंग्लिश के अपर केस लेटर या लोअर केस लेटर्स में से यूज कर रहे हैं, फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए हम केवल लोअर केस लेटर्स यूज कर रहे हैं, तो लोअर केस लेटर हमारे पास टोटल कितने होते हैं बच्चों, 26। तो 26 लेटर्स को यूज करके हमारे हफमैन ट्री में टोटल कितने नोड नंबर बनाए जा सकते हैं, उसके लिए एक फॉर्मूला है, ये है two into N minus one.
ये हमारा नोड नंबर निकल के आता है। तो हमारे पास जो मैक्सिमम नंबर नोड ऑफ़ कितने होंगे? तो 26 टू जा fifty two minus one total हमारे पास 51 नोड होंगे। ठीक है, ये फॉर्मूला हर किसी के node number node number maximum कितने होंगे उसको निकालने का। जितने भी हमारे अल्फ़ाबेट का साइज़ होगा, उसमें टू का मल्टीप्लाई करेंगे बच्चों, और उसमें से एक माइनस कर लेंगे तो टोटल नंबर ऑफ़ नोड आ जाएँगे 51 और हमारे हफमैन ट्री में जो नोड नंबर्स हैं बच्चों, ऊपर से नीचे की तरफ़ हम ट्रेस करते हुए लगाते हैं। ठीक है, ऊपर से नीचे की तरफ़ ट्रेस करते लगाते हैं top to bottom and top to bottom ठीक है बच्चों, और right to left top to bottom and right to left जैसे मान लीजिए एक ट्री बना हुआ है ये, ठीक है, मान लीजिए ये ट्री बना हुआ है, ठीक है, ऐसे करके। तो हम जो हमारा टॉप सबसे टॉप वाला नोड होगा, उसको हम हम हाईएस्ट नंबर का नोड असाइन करते हैं। उसके बाद राइट से लेफ़्ट 51 के बाद 50, 51 के बाद 49 अब इसके बाद नीचे मान लीजिए और कोई नोड्स होंगे तो ऐसे ये top to bottom right to left ऐसे नीचे ट्रेस करते चले जाते हैं बच्चों। तो ये हमारे कुछ बेसिक टर्म्स है जो हमारे इस एल्गोरिथम में यूज़ होंगे। तो NYT not yet transmitted weight कितनी बार ट्रेस हुआ पर्टिकुलर नोड नोड नंबर उस नोड का यूनिक नोड नंबर हमारे पास कितने हैं। ठीक है बच्चों तो इसके प्रोसीजर को आप समझ लेते हैं, फिर उसके बाद मैं आपको एक न्यूमेरिकल इसके ऊपर कराऊँगा। इसको प्रोसीजर को समझ लेते हैं, प्रोसीजर क्या कह रही है। देखो, जिसमें बेसिकली ये एल्गोरिथम का काम होता है, ये हमारी अपडेट प्रोसीजर है। This is our update procedure तो अपडेट प्रोसीजर काम होता है बच्चों केवल हफमैन ट्री को अपडेट करना। जैसे ही कोई सिंबल आता है और सिंबल वो अनकोड हुआ या डिकोड हुआ, उसके बाद इमीडिएटली अपडेट प्रोसीजर कॉल होती है और अपडेट प्रोसीजर हफमैन ट्री को अपडेट कर लेती है। ठीक है तो जैसे देखो इसका एल्गोरिथम क्या कह रही है, जैसे स्टार्ट होगा मतलब कोई सिंबल मिलेगा इसको। तो जैसे मान लीजिए कोई लेटर्स का कॉम्बिनेशन लिखा हुआ है, मान लीजिए ए ए बी सी ऐसे कुछ लिखा हुआ है, मान लीजिए, ठीक है ना। तो जब ए सिंबल हमारे सिस्टम में आएगा तो हम स्टार्ट करेंगे, ए सिंबल सिस्टम में आएगा, हम उसमें चेक करते हैं, देखो मैसेज में लिखा हुआ first appearance of the symbol, क्या ए पहली बार आ रहा है, ये जो इसकी बात चल रही है, क्या ये ए पहली बार आ रहा है, तो हम देखो अगर ये पहली बार आ रहा होगा तो हम यस कर देंगे, यस। तो N Y T gives birth to new node and the external node. तो जो एनवाईटी, देखो बाय डिफ़ॉल्ट जो हमारे सिस्टम, जब हमारा ट्री अभी बना ही नहीं है, अभी पहला ही फ़ेज़ है, तो देखो आपके सिस्टम में केवल एक ही नोड होता है ये, इसका वेट होता है ज़ीरो, ठीक है, और उसका हाईएस्ट नंबर, उसका नोड नंबर होता है इक्यावन, जो भी हाईएस्ट होगा बच्चों, और इसको हम बोलते हैं एनवाईटी नोड। तो बाय डिफ़ॉल्ट हमारे हफमैन ट्री में ये नोड होता है, जिसका जो है ये इसके अंदर इसका वेट लिखा होता है, इसके बाहर इसका नोड नंबर लिखा होता है बच्चों, और इसका नाम लिखा होता है एनवाईटी, मतलब कि not yet transmitted, अभी अभी एक भी नोड जो है वो ट्रांसमिट नहीं हुआ है, ज़ीरो लिखा हुआ है, ठीक है। तो इसमें लिखा होता है देखो बच्चों कि अगर आपके सिंबल पहली बार आ रहा है तो NYT gives birth to new node, new NYT node and the external node. तो जो एनवाईटी नोड है, तो ये हमारे सिस्टम में देखो एनवाईटी नोड है, एनवाईटी नोड जो है वो दो नोड को जनरेट करता है, एक इधर जाएगा लेफ़्ट साइड में, एक राइट साइड में जाएगा। और ये नोड कौन कौन से होंगे, ये नोड होगा एक तो एनवाईटी नोड बनेगा, इसके नीचे एक तो यहाँ पर एनवाईटी नोड बन जाएगा, ठीक है, एक इसके नीचे यहाँ पर एनवाईटी नोड बनेगा, ठीक है बच्चों, और एक इसका राइट साइड में इसका एक्सटर्नल नोड बनेगा उस पर्टिकुलर सिंबल का। जैसे मान लीजिए ए आया था तो ठीक है, तो ए यहाँ पर चला जाएगा, और ये जो एन वाई टी यहाँ पर था, अब ये एन वाई टी यहाँ पर आएगा। आपके पूरे ट्री में ये ध्यान रखना है बच्चों, एक ही एन वाई टी होता है, क्योंकि देखो ये पुराना एन वाई टी था, ये पुराना एन वाई टी अब यहाँ नीचे पहुँच गया, और जो सिंबल था वो राइट साइड में पहुँच गया, तो ये बन जाएगा इंटरनल नोड बच्चों, है ना। तो ये ओल्ड एन वाई टी हो जाएगा, इसको हम बोलेंगे ओल्ड एन वाई टी, और ये आपका न्यू एन वाई टी। फिर उसके बाद देखो ये वाला स्टेप कंप्लीट हो गया है। ये क्या, ये जैसे अगर हम बोलते हैं कि हमारे सिंबल का पहला अपीयरेंस है, तो, अ, हफमैन ट्री में जो एन वाई टी है वो दो, अ, नोड को जनरेट करता है, एक तो एन वाई टी होता है नया और एक होता है सिंबल। ठीक है बच्चों, उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। Increment weight of the external node and old NYT node. तो अगला स्टेप क्या करना है बच्चों, जो हमारा एक्सटर्नल नोड है, एक्सटर्नल नोड कौन सा, ये वाला माना जाएगा, इसके वेट को हम इंक्रीमेंट कर देंगे बच्चों। तो देखो इसका जीरो होगा तो इसको हम वन कर देंगे, और old NYT node, old NYT node ये वाला था बच्चों, तो इसके वेट को भी हम जीरो से वन कर देंगे। तो इन दोनों के वेट को इंक्रीमेंट करना होता है, एक्सटर्नल नोड के और ओल्ड एनवाईटी के। नए वाले की बात नहीं चल रही, नया वाला तो बाय डिफॉल्ट जीरो रहेगा। फिर go to old NYT node, फिर पुराने एनवाईटी नोड पर जाना है इसके हिसाब से। गो टू, देखो इस प्रोसीजर को हम बस एक बार ट्रेस करते जाएँगे, इस प्रोसीजर हमें याद हो जाएगी। अगर हम एक दो क्वेश्चन इस पे कर लेंगे तो प्रोसीजर हमें याद हो जाएगी। तो हमें जाना है go to old NYT node, तो हम यहाँ चले जाएँगे। देखो हमें मार्कर को पॉइंट आउट करके रखना है कि हम कहाँ पर हैं करंट पोजीशन में। तो अभी हम यहाँ पर हैं बच्चों। फिर यहाँ जाने के बाद देखो अब ये यहाँ से यहाँ जा रहा है, इसके पास ये हम कंडीशन चेक कर रहे हैं। क्या कंडीशन चेक कर रहे हैं, is this the root node, क्या ये रूट नोड है, तो हम बोलेंगे यस, क्योंकि ये रूट नोड ही है। फिर स्टॉप कर देंगे, बस यहीं पर स्टॉप हो गया, आपका ट्री अपडेट हो चुका है। ठीक है बच्चों, फिर उसके बाद अगला सिंबल एनकोड या डिकोड होगा, जो भी होना है। तो मान लीजिए अगला सिंबल ए है, ठीक है, ये एनकोड हुआ या डिकोड हुआ, कुछ भी हो उससे मतलब नहीं है, क्योंकि एनकोडिंग के बाद चाहे डिकोडिंग के बाद अपडेट प्रोसीजर जरूर कॉल होती है। तो अगला सिंबल आएगा ए बच्चों, ठीक है, मान लीजिए हमने एग्जाम्पल ले रखा, अगले बार फिर आगे मैं एक प्रॉपर एग्जाम्पल लेकर आपको दिखाऊँगा। तो ए सिंबल आया हमारे पास, तो देखो ए सिंबल फिर से स्टार्ट करेंगे, तो ये देखो इसमें कंडीशन चेक करेगा, first appearance for the symbol, क्या ए पहली बार आ रहा है? नहीं, ए तो पहली बार आ चुका, ए तो पहले आ चुका है, इसका मतलब है कि ए की पहली अपीयरेंस नहीं है, तो ये नो में आ जाएगा। ठीक है ना बच्चों, नो में आ जाएगा। फिर go to symbol external node, तो अपने ट्री में जो आपका पुराना ट्री है उसमें उस सिंबल का जो नोड है वो कहाँ है, वहाँ चले जाइए। तो उस इस सिंबल का नोड यहाँ पर है, तो हम यहाँ चले गए, तो हमारा पॉइंटर यहाँ पर आ चुका है बच्चों। ठीक है, बस पेन को ध्यान रखना है, पेन जहाँ पर रखा हुआ है, आपका कर्सर कहाँ पर है, उस चीज को आपको पॉइंट आउट करके रखना है बस। ठीक है बच्चों, यहाँ पहुँच गए। उसके बाद node number max in the block, क्या ये नोड नंबर मैक्सिमम ब्लॉक में ये इक्यावन है, ये पचास है और बच्चों ये उनचास है। ठीक है, अब देखो यहाँ पर एक नई चीज आई है ब्लॉक। ब्लॉक क्या होता है इसको समझ लेते हैं। ब्लॉक, तो ब्लॉक क्या होता है बच्चों, ब्लॉक की एक डेफिनेशन थी, block is a combination of Nodes having same weight ठीक है? तो ब्लॉक की क्या डेफिनेशन है बच्चों? Block is a combination of nodes having same weight ऐसे कौन कौन से नोड हैं जिनका वेट सेम होता है, उसको हम एक ब्लॉक बोलते हैं। जैसे आप देखो ये ट्री है, इस ट्री में ऐसे कौन कौन से नोड हैं जिनके वेट सेम है। तो बच्चों देखो ये वाला वेट एक है, ये वेट वन है, इसका वेट भी वन है बच्चों तो ये दोनों मिलकर एक ब्लॉक बनाएँगे। This is one block लेकिन बच्चों एक चीज़ ध्यान रखनी है, ये एक एक्स्ट्राऑर्डिनरी केस है कि जो रूट नोड होता है, रूट नोड को हम ब्लॉक से हटा देते हैं। मतलब कि रूट नोड को, जो हमारा रूट होता है, उसको हम ब्लॉक में काउंट नहीं करते, बस एक एक्सेप्शन है। बाकी जितने भी नोड हैं जिनका वेट सेम है, उन सबको एक ही ब्लॉक में रखा जाता है। तो यही पूछ रहा है, देखो ये। तो हमारी करंट पोजीशन यहाँ पर थी बच्चों। अब देखो हम यहाँ पर पहुँच गए थे। इसने क्या पूछा हमसे कि node number max in the block, क्या ब्लॉक में नोड नंबर मैक्सिमम है? तो देखो ब्लॉक किन से मिलकर बन रहा है, इनसे मिलकर बन रहा है, ठीक है। क्या इन दोनों नोड में इसका जो नोड नंबर है मैक्सिमम है? देखो इसका नोड नंबर क्या है, फिफ्टी है, इसका नोड नंबर क्या है, फिफ्टी वन है, तो मैक्सिमम तो नहीं है। लेकिन बच्चों क्योंकि ये एक्सटर्नल रूट नोड है तो हम इसको इसमें काउंट नहीं करते हैं, तो हम यस बोलेंगे कि ये जो ये जो नोड नंबर है ब्लॉक में मैक्सिमम ही है, क्योंकि हम रूट को काउंट ही नहीं करते हैं, ठीक है बच्चों। अभी आगे ऐसा एग्जाम्पल आएगा जिसमें हमें ये उल्टा भी मिलेगा, तो ये नोड नंबर जो 50 है ये मैक्सिमम होगा, ठीक है ना बच्चों। तो ये मैक्सिमम हो गया, यस बोल दिया हमने इसको, तो हमारी पोजीशन यहीं पर है, हमने इसको यस बोला, यस ये नोड नंबर जो है मैक्सिमम 50, बिल्कुल ठीक है। फिर इंक्रीमेंट नोड वेट, इसके वेट को इंक्रीमेंट कर दो, ठीक है बच्चों। तो इसका वेट, इसका इंक्रीमेंट, इसका वेट कितना था बच्चों, ये एक था, तो हम इसको क्या कर देंगे, टू कर देंगे इसका वेट, ठीक है। आगे मैं भी प्रॉपर तरीके से करेंगे, अभी मैं केवल ये प्रोसीजर आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ। तो इसका वेट जो है एक से दो हो गया, ठीक है बच्चों। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पहुँच गए। Is this the root node, अभी हम यहीं पर हैं, तो ये पूछ रहा है हमसे क्या ये रूट नोड है, क्या ये रूट नोड है, तो रूट नोड तो नहीं है बच्चों ये, तो ये नो, नो पर हम जाएँगे, नो पर आ गए। फिर क्या बोलेंगे, गो टू पेरेंट नोड, तो इसके पेरेंट नोड पे जाएँगे, तो इसका पेरेंट नोड कहाँ पर है, यहाँ पर है, तो कर्सर हमारा यहाँ पर आ चुका है, ठीक है बच्चों, यहाँ पहुँच गए। वापस जाएँगे, देखो कहाँ क्या कह रहा है ये node number maximum the block, तो क्या ये नोड नंबर मैक्सिमम ब्लॉक में, क्योंकि ये रूट है तो ऑब्वियसली ये मैक्सिमम भी होगा, तो हम यस बोलेंगे, yes. Increment the node weight, तो इस नोड के वेट को इंक्रीमेंट करना है, तो ये वन था, इसको भी टू कर देंगे बच्चों, ठीक है, इसको भी हमने टू कर दिया। फिर नीचे आएँगे, is this the root node, क्या ये रूट नोड है, यस रूट नोड है, स्टॉप कर देंगे, ये स्टॉप हो गया। तो आपका जो अपडेटेड ट्री है बच्चों ये आ गया है, ठीक है, इसके अंदर दो आएगा, यहाँ पर ये हमारा एन वाई टी है, जीरो है, ठीक है बच्चों, यहाँ पर ये दो हो गया, वेट ये 50 है, ये 49 है, ये 51 है और ये बच्चों ए है। देखो इसका मतलब क्या है बच्चों, देखो ये टू क्या लिखा हुआ है, मैंने बताया था ना वेट क्या बताता है कि कौन सा सिंबल कितने बार ट्रेस हो चुका है। तो देखो ये वेट इसका टू लिखा है, इसका मतलब ये दो बार ट्रेस हो चुका है, मतलब कि ये सिंबल दो बार हमारे सिस्टम में आ चुका है। यहां पर देखो एक लिखा हुआ था, पहले एक ही बार आया था, फिर जब दो ए हम ट्रेस कर चुके दो बार आ चुका है, ठीक है। ऐसे करके हमारी पूरी प्रोसीजर बच्चों चलती रहती है। तो इसके ऊपर जो है एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी हम सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है बच्चों। तो न्यूमेरिकल इसके ऊपर एक सॉल्व करके देखते हैं, ठीक है।
डियर स्टूडेंट्स, इस लेक्चर में हमने अपडेट प्रोसीजर को एक्सप्लेन करने की कोशिश की है, इसके डायग्राम को, क्योंकि एग्ज़ाम में इसका एक्सप्लेनेशन भी पूछा जाता है। तो इसको एक बार आप ज़रूर देख लीजिएगा। और बच्चों अगले लेक्चर में हम एक एग्जाम्पल लेंगे, न्यूमेरिकल एग्जाम्पल, उसको सॉल्व करेंगे। ठीक है बच्चों, तो हम दोनों एस्पेक्ट देखेंगे, थ्योरी भी देखेंगे और इसका न्यूमेरिकल भी देखेंगे। तो अगले वीडियो में हम देखेंगे इसका न्यूमेरिकल। ठीक है बच्चों, थैंक यू सो मच।